नमस्कार, मैं हूँ श्रेया। हमारे YouTube channel Shubharambh weddings में आप सभी का स्वागत है। आज के वक्त में weddingplanning की इंपॉर्टेंस बढ़ती जा रही है। आइए जानते हैं एक्चुअल में weddingplanning क्या होती है।
आज के वक्त में weddingplanning बिजनेस पूरी दुनिया में मल्टी बिलियन डॉलर का बिजनेस बन चुका है। वो इसलिए क्योंकि पहले लोग खुद wedding को प्लान किया करते थे, लेकिन आज के बिजी स्केड्यूल की वजह से लोगों पर टाइम नहीं है, इसलिए weddingplanning इंडस्ट्री का इन्वेंशन हुआ।
एक weddingplanner आपकी सारी ज़रूरतों को ध्यान में रखकर आपकी wedding को प्लान करता है, इधर इट इज Destination wedding और रेसिडेंशियल wedding.
एक अच्छा weddingplanner अपने इनोवेटिव आइडियाज़ और आपके प्रोस्पेक्टिव को ध्यान में रखकर wedding को डिज़ाइन, मैनेज एंड एग्जीक्यूट करता है। आज के टाइम में सोशल मीडिया की प्रेजेंस की वजह से लोगों में Decoration, entertainment एंड Designing को लेकर काफ़ी क्रेज बढ़ा है। यही एक कारण है कि कपल की छोटी से छोटी ज़रूरतों को ध्यान में रखकर weddingplanner एक wedding को खूबसूरत और यादगार पल बनाता है। weddingplanner क्यों हायर करना चाहिए?
एक अच्छा weddingplanner आपकी कीमती टाइम के साथ साथ आपकी हार्ड अर्न मनी को भी सेव करता है।
एक लग्जूरियस wedding को प्लान करने के लिए बहुत सी चीज़ों को ध्यान में रखना ज़रूरी होता है। आइए weddingplanning को और आसान तरीके से समझते हैं।
बेसिकली wedding में सेवन वर्टिकल्स होते हैं।
First, venue and accommodation. Wedding में venue एंड एकोमोडेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एक अच्छे होटल को बुक करने के लिए प्रॉपर्टी को मेंटेन होना बहुत ज़रूरी होता है। wedding में venue एंड एकोमोडेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि wedding में होटल की खूबसूरती बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ जब होटल को बुक करते हैं तो वो तीन कैटेगरी में बुक होता है। First one is C P A I, जिसमें रूम के साथ ब्रेकफास्ट इंक्लूड होता है। सेकंड वन इज एम ए पी, जिसमें रूम के साथ ब्रेकफास्ट या कोई भी मेजर मील इंक्लूड होता है, इधर इट इज लंच और dinner. Third one is A P A I, जिसमें रूम के साथ तीनों मील कवर होते हैं, ब्रेकफास्ट, लंच एंड डिनर। अगर आप चाहें तो venue को बाय आउट मॉडल पर भी रेंट आउट कर सकते हो, जिसमें आपकी प्राइवेसी बनी रहती है और कोई भी other guest during wedding hotel में चेक इन नहीं कर सकता, क्योंकि हमने पर्टिकुलर wedding डेट के लिए होटल को ऑक्यूपाइड किया होता है। सेकंड वन इज Decoration. एक wedding को खूबसूरत बनाने के लिए Decoration बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। आज के दौर में कपल weddingdecoration को लेकर बहुत पर्टिकुलर हो चुके हैं। उन्हें हर चीज़ परफेक्ट और डिटेलिंग में चाहिए। यही कारण है कि आज weddingdecoration में different type of theme decoration आ चुकी है। Decoration में हर चीज़ थीम के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, इधर it is furniture, fabric and props. Third one is catering. हमारे यहाँ गेस्ट सबसे पहले यही पूछते हैं कि खाना खाया और खाना कैसा लगा। इसलिए wedding में फूड टेस्ट और मेन्यू गेस्ट को ध्यान में रखकर डिजाइन किया जाता है। बेसिकली फूड में तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। फूड की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, सर्विस भी अच्छी होनी चाहिए, प्लस फूड की प्रेजेंटेशन अच्छी होनी चाहिए ताकि लोगों को देखकर फील आए कि हाँ ये wedding है।
Fourth, entertainment. Wedding में entertainment गेस्ट को एंगेज रखने में काफ़ी हेल्प करता है। Wedding entertainment में आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एक्टिविटीज़ प्लान कर सकते हैं। For example, guest check in welcome activity, bride and groom entry, live band singing program, folk dance program, DJ and dhol. Fifth, photography. Wedding photography आपकी ज़िंदगी के सबसे खूबसूरत दिन को याद रखने का ज़रिया होता है। फोटोग्राफर को हायर करते वक्त हमें कुछ बातों को ध्यान में रखना ज़रूरी होता है, जैसे कि फोटोग्राफर को कितना एक्सपीरियंस है, कौन सा कैमरा वो आपकी wedding में यूज़ करने वाला है, आपकी wedding की वीडियो किस फॉर्मेट पर शूट करने वाला है, जिसमें तीन कैटेगरी होती है, traditional, candid and cinematic mode. Sixth, logistic. Wedding में logistic का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। जैसे कि आप दिल्ली में रहते हैं और आप जयपुर में wedding प्लान कर रहे हैं, सभी गेस्ट के लिए गाड़ियां बुक करने से लेकर उनके Destination से पिकअप एंड ड्रॉप services देने तक logistic का पार्ट होता है, ताकि हर गेस्ट आसानी से wedding venue पर पहुंच सके और चेकआउट के बाद अपने एक्सपेक्टेड Destination पर जा सके। Hospitality and RSVP. Invitation भेजने से लेकर गेस्ट कॉलिंग तक, आईडीज कलेक्ट करने से लेकर चेक इन एंड चेकआउट तक, होस्ट और गेस्ट का ख्याल रखना hospitality टीम की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है।
ये सेवन वर्टिकल्स मिलकर एक wedding को कंप्लीट करते हैं। तो गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सपोर्ट करें ताकि हम आगे ऐसे ही और इंफोटेनमेंट वीडियोस लाते रहें। Thank you.